Hello friends, welcome to my channel. आज की हमारी वीडियो का नाम है गवैया गधा। तो चलिए देर नहीं करते हैं और अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक बार एक बूढ़ा गधा रात में अकेला घूम रहा था। उसे देखकर एक चालाक सियार ने पूछा, क्यों काका, इस समय कहाँ चले? गधे ने कहा, अरे भतीजे, मैं एक धोबी के घर में काम करता हूँ, लेकिन वह मुझे पेट भरकर खाना नहीं देता है। रात होते ही वह मुझे खोल देता है। घूमते घामते मुझे जो कुछ मिल जाता है वही खा लेता हूँ। सियार गधे से बोला, तब तो काका मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ, मुझे भी भूख लगी है। गधा और सियार दोनों साथ साथ चलने लगे। चलते चलते दोनों एक खीरे के खेत में पहुँचे। दोनों ने पके पके खीरे जितने खा सकते थे उतने खाए। गधे ने इतना खाया इतना खाया कि उसका पेट फूलकर ज़मीन को छूने लगा। फिर गधा सियार से बोला, बेटा, इतने बढ़िया खीरे तो मैंने पहली बार खाए हैं, आज मैं बहुत खुश हूँ। भाई, अब तो मेरा जी गाने को कर रहा है। सियार बोला, अरे काका, गाना मत शुरू कर देना। गधे ने पूछा, क्यों भतीजे, क्यों नहीं? सियार बोला, क्योंकि खेत वाले तुम्हारा गाना सुन लेंगे। तो गधा बोला, सुनने दो, मैं किसी की परवाह नहीं करता, उनको भी मेरा गाना सुनकर मज़ा आ जाएगा। तुम्हें गाना नहीं आता, इसीलिए तुम मुझे भी मना कर रहे हो। सियार बोला, अच्छा काका, तुम गाओ, मैं चला, मैं तुम्हारा गाना दूर से ही सुनूँगा। गधे ने मुंह ऊपर उठाया और ऊंची आवाज़ में गाने लगा। किसानों ने जब खेत में गधे को रेंकते सुना तो वे सब लाठी लेकर भागे और खेत में जा पहुंचे। सबने मिलकर गधे को इतना मारा कि वह ज़मीन पर गिर पड़ा। फिर वे सब उसे घसीट कर खेत के बाहर ले गए और उसे सड़क पर डालकर चले गए। थोड़ी देर में सियार वहां पहुंचा। गधे को अधमरा देखकर उसके पास आकर बोला, क्यों काका, आ गया गाने का मज़ा? गधा बोला, अरे भतीजे, अब बहुत हो चुका, अब यह बताओ कि मैं घर कैसे पहुंचूं? सियार आगे बढ़ता गया और बोलने लगा, काका चिंता काहे की, धोबी खुद आकर तुमको ले जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दें और ऐसी ही और मज़ेदार वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें and press the bell icon for more videos. Thank you so much for watching.